नमस्कार आदाब दोस्तों, hind voice में आपका स्वागत है। मैं हूं इकराम। महाराष्ट्र में जून से जिस तरह से लगातार सियासी घमासान चल रहा है, जून के महीने में शिवसेना के काफ़ी सारे विधायक टूटकर भारतीय जनता पार्टी के समर्थन से एक नई सरकार चला रहे हैं, जिनके हेड बने हुए हैं eknathshinde. लेकिन ये लड़ाई अब सड़कों से लेकर कोर्ट तक पहुंची हुई है। अभी हाल फिलहाल दशहरे के दिन दोनों गुटों ने एक दूसरे के सामने अपनी पावर दिखाने की कोशिश की, बड़ी-बड़ी रैलियां की। eknathshinde का जहां ये दावा था कि 3000 शिव सैनिक उनके साथ और जुड़ गए हैं, उनके बड़े भाई udhav thakrey के बड़े भाई, उनकी भाभी, ये सब eknathshinde के साथ हैं। तो इसके उलट udhav thakrey ने दावा किया था कि वो कटप्पा को कभी माफ नहीं करेंगे, उन्होंने गद्दारी की है, उनकी रैली में ज़्यादा भीड़ थी। दोनों ने ये दावे किए। मामला कोर्ट में भी पहुंचा हुआ है और इलेक्शन कमीशन के यहाँ पर भी है। अब सबसे बड़ी लड़ाई जो है वो ये बची हुई है कि चुनाव जो चिन्ह है यानी कि धनुष और तीर जो है वो किसके पास रहेगा। लेकिन फिलहाल इलेक्शन कमीशन ने दोनों गुटों को बड़ा झटका दिया है। एक बड़ी खबर सामने आ रही है इलेक्शन कमीशन की तरफ से कि होने वाले उपचुनाव में जो महाराष्ट्र समेत कई राज्यों में होने हैं, उसमें दोनों में से कोई भी गुट इस चुनाव चिन्ह का इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि दोनों अपने लिए नए नाम का चुनाव कर सकते हैं और ये नाम शिवसेना से मिलता जुलता हो सकता है, यानी कि नाम मिला जुला हो सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन फिलहाल इस चुनाव चिन्ह का इस्तेमाल दोनों गुटों में से कोई भी नहीं करेगा। इसके अलावा शिंदे गुट का ये आरोप है कि उद्धव खेमे ने फर्जी तरीके से एफिडेविट बनाए थे, 4682 दस्तावेज जब्त किए गए हैं, एफआईआर दर्ज हुई है। ये पूरी खबर की डिटेल मैं आपको एक बार फिर बताऊंगा, लेकिन इस पर जाने से पहले मेरी आपसे अपील है कि वीडियो अगर Facebook पर देख रहे हैं तो Facebook पेज को फॉलो कर सकते हैं, यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो खबर आ रही है इलेक्शन कमीशन की तरफ से, जहां दोनों गुटों की लड़ाई के बीच फिलहाल चुनाव आयोग ने इस जो सिंबल है, चुनाव चिन्ह है, उसे फ्रीज कर दिया और कहा है कि आप लोग कुछ और नया नाम चुन सकते हैं, वो मिला जुला हो सकता है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। 13 पन्नों का एक आदेश जारी किया गया है जिसमें यह कहा गया है कि दोनों गुटों में से कोई भी उपचुनाव में चुनाव चिन्ह तीर धनुष का उपयोग नहीं कर सकेगा। और यह आदेश दिया है मुंबई की अंधेरी ईस्ट विधानसभा के लिए जो उपचुनाव होना है उसके लिए, क्योंकि इस विधानसभा सीट के साथ साथ और 6 राज्यों में भी उपचुनाव होने हैं। तो दोनों पार्टियां यानी कि दोनों गुट तैयारी कर रहे थे कि वो इस चुनाव चिन्ह के साथ मैदान में उतरेंगे, लेकिन इलेक्शन कमीशन ने फिलहाल दोनों को झटका दिया है और ये फ्रीज कर दिया है। eknathshinde गुट का जो ये आरोप है कि ये फर्जी तरीके से एफिडेविट बनवाए गए हैं और एफआईआर दर्ज होगी।
अब जैसे ही ये खबर सामने आती है कि इलेक्शन कमीशन ने इस चुनाव चिन्ह को फ्रीज कर दिया है, तो दोनों गुटों में जो है हलचल मची हुई है। दोनों गुट एक बड़ी मीटिंग की तैयारी कर रहे हैं अपने नेताओं के साथ, पदाधिकारियों के साथ, जो उनके पुराने हैं, जाहिर सी बात है शिवसेना के साथ जो जुड़े हुए थे या उधर से वो eknath shinde के साथ आएंगे। तो फिलहाल udhav thakrey इस मामले में 9 अक्टूबर को 12 बजे अपने नेताओं के साथ एक बड़ी बैठक करने जा रहे हैं कि अगला कदम क्या होगा, कौन सा चुनाव चिन्ह इस्तेमाल करेंगे, क्या नया नाम होगा। फिलहाल क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने दोनों को झटका दिया है, तो अभी इस जो सीट के लिए उपचुनाव होना है उसमें तो ये लोग इस तीर कमान के साथ चुनाव पर नहीं उतरेंगे। तो इन दोनों की जो सियासी लड़ाई है वो किस मोड़ पर जाकर रुकेगी, या फिर ये आने वाले जो चुनाव है अब से 2 साल बाद महाराष्ट्र में, तब तक ये चलती रहेगी, ये तो देखने वाली बात होगी। लेकिन फिलहाल इस चीज़ से किसका फायदा होगा, किसका नुकसान होगा, ये इस उपचुनाव का रिजल्ट घोषित कर देगा। फिलहाल के लिए इतना ही। किसी और एपिसोड में आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए दीजिए इजाजत।